Pet vet town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे इंजेक्शन सीमेक के बारे में। इसके अंदर ascorbic acid होता है। बहुत सी कंपनियां ये जो ascorbic acid का इंजेक्शन जो बना रही है, और तो दोस्तों आज इसी पे जानेंगे कि ये इंजेक्शन कौन-कौन सी बीमारियों में लगता है, इसकी डोज़ क्या रहती है और इसको लगाते वक्त क्या सावधानियां रखनी है और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन सी मैक जिसके अंदर ascorbic acid होता है और ये विटामिन सी का ही रूप है और विटामिन सी के जो अन्य नाम हैं जिनमें सिट्रिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, तो इस नाम से आते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये कौन-कौन से पशुओं में, जानवरों में लग सकता है। तो दोस्तों ये लगभग सभी एनिमल्स में लग सकता है। गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, घोड़ा है, कुत्ता है, ऊँट है, कैट्स में भी ये इंजेक्शन लगाया जा सकता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं सबसे पहले इसके रूट की कि ये जो इंजेक्शन है कौन-कौन से रूट में लग सकता है। ये इंजेक्शन है आईएम और आईवी रूट में लगता है। कुछ कंपनियां इसको सबक्यूट रूट में भी बना रही है जो चमड़ी के नीचे लगता है। तो आप हमेशा जब भी ascorbic acid का जो इंजेक्शन का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा इंडिकेशन इंजेक्शन पे ज़रूर पढ़ें ताकि वो आईवी रूट है या आईएम है या सबकट है। एक सबकट, कुछ कंपनियां सबकट बना रही है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये जो इंजेक्शन है कौन-कौन सी बीमारियों में काम करता है। दोस्तों ये अगर पशु में एनीमिया हो जाए, खून की कमी हो जाए, वहाँ पे इस इंजेक्शन का यूज़ किया जा सकता है। चर्म रोग है, स्किन डिजीज़ है, वहाँ इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। पायरेक्सिया है या कभी-कभी पशु जल जाता है, उसकी स्किन जल जाती है, जलने की स्थिति में क्या है कि इंजेक्शन लगाया जा सकता है। क्योंकि ये जो विटामिन सी है पशुओं में इम्यूनिटी बूस्ट का काम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, जिससे क्या है कि पशुओं में उस रोग से जो लड़ने की जो है शक्ति आती है, उसको ताकत मिलती है। और साथ में गए अबॉर्शन के जहाँ पे केस है, जहाँ पे बार-बार अबॉर्शन होता है, वहाँ पर भी क्या है कि इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। और ज़्यादातर क्या है विटामिन सी का, जैसे अपन देखते हैं दांतों से खून आता है तो वो विटामिन सी के कारण ही होता है। और जोड़ों में दर्द है, सूजन है, तो वहाँ पे भी क्या है कि विटामिन सी के कारण भी आ, कमी के कारण ही हो जाता है। तो विटामिन सी की ये इंजेक्शन पूर्ति करता है। और जहाँ अब बात जहाँ पे घाव होते हैं, घाव ये क्या कभी जल्दी नहीं भरते हैं, बहुत टाइम लगता है, क्योंकि इम्यूनिटी जानवर की कमज़ोर आ जाती है, तो वहाँ पे क्या है कि अपन इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं सपोर्टिव थेरेपी के अंदर। और एलर्जी किसी तरह की समस्या है, जानवर को एलर्जी है, तो वहाँ पे अपन लगा सकते हैं। जहाँ पे खून बहना, जहाँ खून रुक नहीं रहा हो, खून बहने की समस्या हो, वहाँ पे भी अपन सपोर्टिव थेरेपी के अंदर लगा सकते हैं। एफएमडी डिजीज़ है, खुरपका मुँह पका अगर रोग हो गया है पशु को, तो सपोर्टिव थेरेपी के अंदर अपन इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। और जहाँ पे लगता है कि जो पशु है बहुत लंबे समय से बीमार है, और वो क्या है कि काफ़ी लंबे समय से उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, ठीक नहीं हो रहा है, तो वहाँ पे भी अपन उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए इस इंजेक्शन को अपन लगा सकते हैं। और दोस्तों mastitis की कंडीशन है, जहाँ पे mastitis है, थनैला रोग आ गया है, वहाँ पे क्या है कि अपन इस इंजेक्शन को सपोर्टिव थेरेपी के अंदर लगा सकते हैं। क्योंकि ज़्यादातर अपन थनैला में देखते हैं कि जो पशुओं के थन में जो दूध में क्या है कि छिड्डियाँ आती है, उनमें छिछड़े आने लग जाते हैं, तो दूध का एक तरह से टेस्ट भी चेंज हो जाता है, तो वहाँ पे अपन इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और अब दोस्तों बात करते हैं कि ये इंजेक्शन है कौन कौन सी जो डिजीज़, अन्य डिजीज़ है वहाँ पे नहीं लगाना चाहिए, अपने को सावधानी रखनी है। तो सबसे पहले दोस्तों इस इंजेक्शन को एसिडोसिस की समस्या हो जाए वहाँ पे नहीं लगाना है। फूड पॉइजनिंग हो गया है जानवर को किसी प्रकार का पशुओं में, वहाँ पे इस इंजेक्शन को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, आपने इस चीज़ का पूरा ध्यान रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं कि ये जो इंजेक्शन है, इस इंजेक्शन की डोज़ क्या है। अगर दोस्तों पशुओं का वेट जो 400 से 500 केजी है, वहाँ पे 15 से 20 एमएल तक लगा सकते हैं। अगर अपने भेड़ बकरियों में यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे अपने 5 से 7 एमएल इस इंजेक्शन को दे सकते हैं। अगर डॉग्स में अपन इस इंजेक्शन को यूज़ कर रहे हैं तो 3 से 5 एमएल इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि ये इंजेक्शन ओवरडोज लगाने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो ओवरडोज में देखा जाए तो दोस्तों अगर पशु को ओवरडोज इस, इस इंजेक्शन की दी जाती है तो वहाँ पे क्या है कि जानवर को किडनी स्टोन जो पथरी होने के चांसेस रहते हैं, पेशाब कम होना या पेशाब रुकना, इसके चांसेस रहते हैं। ओवरडोज देने से कभी-कभी जानवर को जो पशुओं को दस्त ही जो दस्त लग जाते हैं, उनको डायरिया हो जाता है। अब दोस्तों एक एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप इस इंजेक्शन को पहली बात तो आप इसके क्या है कि इंडिकेशन पढ़ के ही लगाएं कि ये आईवी रूट है कि आईएम है। वैसे आई और जो आईवी और आईएम में ही आता है, पर कुछ कंपनियां सबकट बनाती है। अब बात करते हैं कि अगर ये इंजेक्शन अपन आईवी रूट दे रहे हैं तो कौन से इंजेक्शन के साथ नहीं देना है। तो दोस्तों जहाँ तक कोशिश हो तो आप इस इंजेक्शन को अकेला ही देवें ड्रिप के साथ में, अगर आईवी देने की ज़रूरत पड़े तो, नहीं तो आप इसको मस्कुलर ही लगाएं। और अगर आप आईवी दे रहे हैं तो उसके साथ क्या है कि कुछ मल्टीविटामिन है या ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन है, वो इसके साथ मिक्स ना करें, नहीं तो क्या है कि पशुओं में भयंकर साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इन आप इन बातों का ध्यान रखें। और साथ में क्या है कि दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपके जो पशु है उसका उसका जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसकी वो बनी रहे, उसका जो इम्यूनिटी उसकी बनी रहे, तो इसके लिए क्या है कि आप जो पशुओं को है कुछ जो फल है या कुछ सब्जियां हैं तो आप देते रहें, जिस जो vitamin c का स्रोत है, तो उससे क्या है कि आपके जो पशु में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता बनी रहेगी और साथ ही क्या है कि आपका पशु जो जल्दी बीमार भी नहीं होगा। धन्यवाद।